Hello and welcome back to Moms Magic by Anjana. It's the time to soak dry fruits. अब आप सोच रहे होंगे कि ये ये क्या बोल रही है। एक्चुअली ये एक कहावत है, यानी Christmas पास आ गया है और Christmas के लिए तैयारियां शुरू हो गई होंगी। Christmas में खास बनता है प्लम केक और प्लम केक को बनाने के लिए लोग पहले ही 10-15 दिन पहले ड्राई फ्रूट्स सोक करने लगते हैं। अच्छा, आज की रेसिपी वो 10-15 दिन वाली नहीं है, आपके क्रेविंग्स को मैं बिल्कुल नहीं बढ़ा रही। हम बनाने वाले हैं eggless इंस्टेंट प्लम केक, वो भी बिना अल्कोहल के, ना बटर पेपर लगेगा। सारे टिप्स शेयर करने वाली हूँ, बहुत टेस्टी बनेगा और अवन का भी यूज़ नहीं करने वाले। सुपर स्पॉन्जी बनेगा, सुपर डिलीशियस, नट से भरा। I wish कि ये केक मैं बनाने के बाद आपको टेस्ट करा पाती, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत ही अमेजिंग। ये नो फेल रेसिपी है, इसे ट्राई करना बनता है। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए विद बेल आइकन, ताकि मेरे वीडियोस के ऐसे ही लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो इसे बनाने के लिए मैंने ले लिया है फ्रेश ऑरेंज जूस। अब ये फ्रेश ऑरेंज जूस मैंने आधा कप लिया है, आप चाहें तो मार्केट से भी जो ऑरेंज जूस आता है पैकेट वाला, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स हम सोक करने वाले हैं, तो यहाँ पे मैंने ले लिया है ब्लैक रेजन। यहाँ पे मुनक्का जो मिलता है ना बीज वाला, वो अगर आपको मतलब मिल जाए तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, पर वो ना मिले तो ज़्यादा बेटर है। फिर नॉर्मल वाले किशमिश को मैंने चॉप करके ऐड कर दिया है। सारे ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। यहाँ पे मैंने ले लिया है चेरी, चेरी जिसको कट कर लिया मैंने अच्छी तरीके से। और यहाँ पे मिक्स्ड टूटी फ्रूटी, ये कई कलर के टूटी फ्रूटी हैं, यहाँ पे येलो है, ऑरेंज है, ग्रीन है, रेड है, वो सारे मैंने ऐड कर दिए हैं। अब इन ड्राई फ्रूट्स को हमने ऐड कर दिया मिक्स करके। अब आराम से इसे एक से दो घंटे सोक करने के लिए छोड़ देते हैं, या फिर आप चाहें तो तीन से चार घंटे भी इसको सोक कर सकते हैं। तो आराम से इसे हम सोक करने के लिए छोड़ देते हैं। एक काम और साथ में कर लेते हैं, कैरमल बनाना है। कैरमल बनाने के लिए छः बड़े चम्मच चीनी लिया है हमने, और यहाँ पे कोई पानी नहीं लेने वाले। फ्लेम को कर दीजिए आप लो टू मीडियम, और लो टू मीडियम फ्लेम पर आपको वेट करना है कि चीनी जो है डिसॉल्व ना होने लगे। चीनी के घुलने का हमें इंतज़ार करना है। तो अब क्या करेंगे ना, ऐसे हम हल्का सा जो है इसे फैला देंगे ताकि चीनी मेल्ट होना शुरू हो जाए। धीरे धीरे आप देखेंगे कि एक मिनट के बाद चीनी हल्का हल्का पिघलना शुरू हो गई है। ये देखिए, अब आपको ये ध्यान देना है कि चीनी को इतना नहीं पिघला देना है कि ये जलने लगे, क्योंकि क्या होता है ना, कैरमल बनाने के चक्कर में जल जाता है, फिर टेस्ट कड़वा आने लगता है। तो जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाए, चीनी घुल जाए, तो ये देखिए हल्का सा येलो कलर, मतलब इस तरह का येलो कलर आ जाए, तो हमें क्या करना है ना, गैस को बंद कर देना है। अब उसके बाद मैंने छः बड़ी चम्मच चीनी लिया था, तो छः बड़ी चम्मच पानी ले रही हूँ। गैस बंद करने के बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो देखिए ये कैरमल हमारा तैयार हो चुका है, चीनी घुल चुका है, कलर आ चुका है। ये देखिए परफेक्ट है ये। तो अब छः बड़े चम्मच जो पानी मैंने आपको बताया वो गैस बंद करके ऐड करना है सावधानी से, क्योंकि ये बहुत तेज़ छींटा मारता है, तो इसलिए आपको सावधानी से ऐड करना है। अब उसके बाद जैसे ही हमने इसको मिक्स कर लिया अच्छी तरीके से पानी को, तो गैस ऑन कर देंगे और एक उबाल आने का हम वेट करेंगे। जैसे ही एक उबाल आ जाएगा तो हमारा कैरमल सिरप तैयार हो जाएगा। तो देखिए इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। अब हमें गैस को बंद कर देना है और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है।
अब देखिए, एक घंटे बाद ड्राई फ्रूट्स भी उधर सोख हो चुके हैं, तब मैंने लिया है आधा कप के करीब दूध और इसमें ऐड करने वाली हूँ आधा कप के करीब पिसी हुई चीनी का पाउडर, यानी कि छः बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी का पाउडर। आधा कप यहाँ पे अनफ्लेवर्ड रिफाइंड ऑयल जिसमें कोई भी फ्लेवर ना रहे, और एक टीस्पून वनीला एसेंस। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद लेंगे एक स्ट्रेनर। स्ट्रेनर में मैं डेढ़ कप मैदा ऐड करने वाली हूँ और उसके बाद इसमें जाएगा one fourth cup milk powder, यानी कि दो बड़े चम्मच, मतलब दो टेबल स्पून के करीब, दो से तीन टेबल स्पून के करीब मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, अगर है तो ज़रूर ऐड करिए। डेयरी वाइटनर कोशिश करें ना यूज़ करें। अब इन इंग्रेडिएंट्स को हम छान के इसलिए ले रहे हैं क्योंकि मिल्क पाउडर में होते हैं टुकड़े, जिससे क्या होता है केक का टेक्सचर ख़राब हो जाता है, तो इसे हम छान कर लेंगे। अब उसके बाद छान लिया हमने, एक टीस्पून यहाँ पे जाएगा दालचीनी का पाउडर और एक टीस्पून इलायची पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पे जायफल का पाउडर या फिर सोंठ का पाउडर या फिर काली इलायची का भी पाउडर यूज़ कर सकते हैं। प्लम केक में ये मसालों का पाउडर ऐड होता है। अब उसके बाद यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है कैरमल वाला सिरप। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेने के बाद हमारे सोक किए हुए ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड करेंगे। कंसिस्टेंसी प्लम केक का बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होता और बहुत लिक्विड ही नहीं होता, ये कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। अब उसके बाद देखिए सारे ड्राई फ्रूट्स ने दो घंटे बाद अपने अंदर सोख लिया जूस, और जूस सही जो भी जूस भी बचा था ना वो भी ऐड कर देंगे। साथ साथ मैंने यहाँ पे काजू, बादाम, अखरोट इन्हें भी चॉप कर लिया, तो इन सब की क्वांटिटी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, उसकी टेंशन आप मत लीजिए। अब देखिए इन सारे ड्राई फ्रूट्स को मिक्स कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स का चॉइस टोटली आपके ऊपर है, आपकी जितनी श्रद्धा हो उतना ऐड करिए। प्लम केक पूरा ही ड्राई फ्रूट से भरा होता है, इसलिए मैंने इसमें भर भर के ऐड किया है। कंसिस्टेंसी मैंने आपको दिखाया, एकदम ये कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। एक टी स्पून जाएगा baking powder, one fourth teaspoon baking soda और चुटकी भर नमक। अब इसको एक्टिवेट करने के लिए वन टीस्पून डालेंगे हम वाइट विनेगर। अब विनेगर डालकर तुरंत इसे मिक्स करना है। अब जैसे ही ये सारे इंग्रेडिएंट गया ना, बस तुरंत मिक्स करके हमें बेकिंग में डालना होता है, नहीं तो इसका असर खत्म हो जाता है। इसे मिक्स करेंगे और ये देखिए ये एकदम एरी होने लगा हमारा बैटर। तो बैटर में हमने बटर पेपर भी अब यूज़ नहीं करना है, मतलब केक टिन में। तो अब क्या किया है मैंने, इसको ऑयलिंग किया था और मैदा से डस्ट कर लिया टिन को। अब इसमें सारा बैटर डालकर इसको पैट कर लेंगे, ऐसे टैप कर लेंगे ताकि क्या है ना एयर बबल्स सारे निकल जाएं। अब देखिए इसको बेक करने के लिए हम कढ़ाई में बेक कर रहे हैं। तो कढ़ाई को मैंने जो है मीडियम फ्लेम पर पंद्रह मिनट तक नमक और स्टैंड डालकर ऑलरेडी प्री हीट कर दिया था। अब क्या करेंगे, इसी में टिन को डाल देंगे और आधे घंटे तक अब इस टिन को डालकर हमें कुछ भी नहीं करना। आधे घंटे बाद आकर एक काम करना है, तो आधे घंटे बाद मिलते हैं। आधे घंटे हो चुके हैं। अब क्या करने वाले हैं ना, यहाँ पे डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स ऊपर से। अभी पहले डाल देते तो क्या होता है, सारे ड्राई फ्रूट्स चले जाते नीचे, इसीलिए हम ऊपर से यहाँ पे ब्लैक रेजिन्स, यहाँ पे चेरी, बादाम और काजू, जो ड्राई फ्रूट्स पसंद है, मतलब जितना अच्छा डेकोरेट कर सकते हैं, टूटी फ्रूटी सब ऐड कर दीजिए। और उसके बाद ढक कर जो है इसे हम फिर से कुक करेंगे तब तक जब तक कि हमारे टूथपिक क्लियर ना निकले। मुझे एक घंटा लगा इस केक को बनाने में। तो देखिए फिर से मैं आके चेक कर रही हूँ आधे घंटे बाद, तो ये देखिए केक परफेक्टली बेक हो चुका है। मैं टूथपिक डालकर चेक कर रही हूँ, ये देखिए बहुत ही प्रॉपरली बेक हो चुका है। कलर देखिए कितना अच्छा आया है इसका, ये देखिए। तो ये गया टूथपिक और ये देखिए टूथपिक क्लियर है और ये आपका केक बेक होकर रेडी हो चुका है। डिपेंड करता है टाइमिंग थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है, डिपेंड करता है बर्तन की मोटाई पर। तो आप ये देख रहे हैं कितना परफेक्टली बेक हुआ है, एकदम बेकरी जैसा ये केक लग रहा है। बहुत ही अमेजिंग ये केक देखने में लग रहा है। इसे अब क्या करते हैं ना, जल्दी से निकाल लेते हैं और ठंडा करेंगे। एक टिप और दे रही हूँ केक को मॉइस्ट रखने का टिप, वो क्या है, किसी टॉवल से इसको ढक दीजिए और एक से दो घंटे एकदम बिल्कुल डिस्टर्ब मत करिए। एक से दो घंटे बाद देखिए केक ठंडा हो चुका है और ये क्या है ना, टॉवल से ढकने के बाद इसके अंदर मॉइस्चर बना रहा तो हमारा केक बहुत सॉफ्ट है। तो ये देखिए बहुत ही स्पॉन्जी लग रहा है। अब क्या करना है, निकालने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, बटर पेपर का यूज़ नहीं करा तो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं निकलेगा। क्या करने वाले हैं ना, चाकू लेंगे और ऐसे घुमा देंगे, इसलिए घुमा देंगे, वैसे तो ये निकल जाएगा पर अगर दिक्कत हो तो। तो ऐसे घुमा देने से क्या होगा ना, तुरंत ऐसे हम पलटेंगे और ये तुरंत निकल आएगा। ये देखिए टिन को छोड़ दिया, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। इसे सीधा कर लीजिए और आप देखिए ये प्लम केक कितना अमेजिंग लग रहा है, जो आपको मार्केट में मिलता है, मतलब जो अल्कोहल वगैरह डाल के दिया जाता है वो सब कोई प्रेफर नहीं करता, बच्चों के लिए भी वो बिल्कुल सही नहीं है। और ये केक जो है eggless है, यहाँ पे अल्कोहल का यूज़ नहीं हुआ, बटर पेपर का यूज़ नहीं हुआ, साथ साथ इसमें आपको 10-15 दिन वो सोक करने वाला झंझट भी नहीं है। बहुत ही अमेजिंग है। और ये देखिए Christmas का सीज़न था तो मैंने थोड़ा सा इसका डेकोरेशन कर दिया था रिबन लगा के। अब इसको मैं कट करके जल्दी से दिखा रही हूँ। ये देखिए इसका, ये अंदर से पूरा ड्राई फ्रूट से भरा है, हर एक बाइट में ड्राई फ्रूट्स आएगा, एकदम जूसी जूसी ड्राई फ्रूट्स, एकदम वही प्लम केक का याद दिला देगा आपको। और सुपर स्पॉन्जी बना है, ये देखिए बहुत ही अमेजिंग बनता है। इन Christmas आप ये केक ज़रूर बनाइए, आपके घर वालों को बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ इसे ज़रूर शेयर करें और वीडियोस के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।